हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत दोस्तों अनुजेसेकेडमी चैनल पर और आज हम यहाँ पर बात करने वाले आपका यूपी टेट 2021 के बारे में कि आपकी परिक्षा कब होगी और फोर्म देखे आपका कौन-कौन डाल सकता है साथी साथ देखे आज जो न्यूज आई आपकी टेट परिक्षा को लेके देखे उसमें क्या पता है उसको हम देखेगे और देखे आपका पहली बार में आप जो टेट की परिक्षा कैसे पास कर सकते हैं देखे आप दोस्तों यहाँ पे 115-120 नमबर के साथ दोस्तों यहाँ नहीं परिक्षा को लेके यूपी टेट जूञट के बारे में आपका उत्तरप्रदेश-शिक्षक-पातरता परिक्षा यूपी टेटी दोजार बीस अब एडिड जूनियर हाई स्कूल सिक्सक भरती के बाद होगी याँ पे सच्चिव याँ पे परिक्षा नियमक प्राधिकारी को भेजे गए पत्र में सासन के विशेश सच्चिव आरबी सिंग की ओर से कहा गया है कि अब एडिड सुपर टैट होगा परिक्षा के बाद उत्तर कुंजी जारी यहाँ पे करने करने सहित यहाँ पे अंतिम परिणाम मै तक घोसित किया जाएगा मै मैं एडिड जूनियर हाई स्कूलों के लिए सिक्सक भरती पोरी होने के बाद यानि कि यहां पर दिया कि पूरी होने के बाद सचीव परिक्षा नियामक प्रादिकारी की ओर से सासन के पास यूपी टेटी के लिए तीसरी बार प्रस्ताओ भेजना होगा परिक्षा नियामक की ओर से सासन के पास दो बार प्रस्ताओ भेजा जा चुका है देखिए भई आपका क्या पे बोला है कि आपका इसके आपका यानि कि एडिड में जो ये भरती है इसका एक्जाम होगा 18 प्रेल को मई में आपकी ये जो है पूरी होगी उसके बाद यापे बोला है कि उसके बाद यापे प्रस्ताव भेजा जाएगा तो यहाँ पे आप आसपास भाई देखी तो मान के चल सकते कि आपका जून या जूलाई में आपकी ये परिक्षा होगी यूपीटेट की या पे देखें बहुत सारे भाई बैनों के याँ पर कोश्चन है कि याँ पर की परिक्षा के लिए फॉर्म कोन-कोन डाल सकते भाई देखें आपका बीय final year में तो देखें first year में इन्हों ने exam नहीं दिया TET का उसके बाद जो है आपका 2021 में अब उनका जो है final हो जाएगा लगबग June के आज पास तक उनका session तो अब यहापे देखें उनके पास यह जो होगा पहला मौका होगा और देखें इसमें जो है form डलवाया जाएगा ठीक है क्योंकि इन्होंने first year में भी exam नहीं दिया और जो आपकी सिक्षक भरती आने वाले प्रात्मिक में वो आपका जैसे TET की परिक्सा होगी उसी के बाद आपकी जो है primary में जो भरती आएगी उसी में आप जो है TET किलियर करने के बाद जो है प्रात्मिक में जो भरती निकलेगी जिससे की अलक्सान भी पास में आ जाएगा अब इसके बाद देखिए यहाँ पर बात करेगा हम देखिए आपका पहली बार में कैसे आप पास कर सकते हैं और coaching और यहाँ पर self HD के बारे में देखिए भई तो देखिए इससे पहले जो है आप TET के लिए qualifying marks देख लिए देखिए यहाँ पर journal male और female के लिए यहाँ पर 90 question आपका right होना चाहिए प्रात्मिक हो यह आपका junior हो इसके बाद आपका OBC, SC, HD के लिए आपका basic question आपका male और female के लिए देखिए आपका clear होना चाहिए भई बाकी आपका देखिए negative marking इस exam में नहीं होती है तो अच्छे से भी आप तयारी करते रहे अब हम बात करें के देखिए आपका self HD से आप जो अच्छे number कैसे ला सकते है इससे पहले देखिए आप जो है syllabus देख लिए आपका यहाँ पर यह प्रात्मिक में है आपका और यह आपका है junior का देखिए आपका ठीक है देखिए आपका इसमें 5 subject होते आपका यहाँ पहला जो subject है आपका हिंदी का है इसमें आपका 30 question आपका पूछ जाएगा second आपका language है आपका Sanskrit, English और आपका उर्दू में से देखिए आपका वही ठीक है कोई भी आप एक language ले सकते है जो की आपका अच्छी है और इसके बाद यहाँ पे तीसरा जो subject है यह आपका बाल विकास है जो की आपने B.A.D. या B.T.C. में आपने पढ़ा होगा इसके बाद यहाँ आयों का 6-7 question पूछे जाएगा और आपका UP special से question आएगा तो इसको अच्छे से तयार करना और यहाँ पे पाँचवा जो subject आपका यह गणित है सभी के लिए आपका जो फर्ष पेपर होता है यह comment होता आपका ठीक है यह आपका जो गणित आएगा यह basic गणित आएगा आप 2019 वाला जो है पेपर उठा के देख सकते है 2019 हो यह आपका 2018 तो यह सलेवस है अगर आपको वही देखिए आपका 110 यह आपको 115 marks अच्छे से लाना self HD से तो आपको देखिए सबसे पहले इन सभी subject की आपको जो है book लेनी होगी book देखिए अलग-अलग subject के लिए बागी देखि हिंदी के लिए आपका जो है आदित्य पब्लिकेशन या लुसेंट काफी जो है अच्छी है इसके बाद आपका गनित के लिए सारदा जो publication की book आती है वो अच्छी है इसमें आपका थीक है ना तो इसमें आपको पांचों subject पे जो है focus करना ऐसा नहीं कि आपने दो या तीन subject टोप कर लिए और आपने एक subject वीक कर लिया अगर आपका एक subject वीक होगा तो फिर आप जो 115-116 नंबर नहीं ला पाओगे तो आपको देखिए अगर बालिजे कोई आपका subject जो है ज्याद से मैं आपने नहीं दिया उस पे तो आप इसका देखिए coaching भी ले सकते है अगर आ coaching के इसको cover कर सकते अच्छे से तो आप उसको cover कर लिजे भई अब यहां पर देखिए आपका जो जूनियर वाला है यह second आपका paper है इसमें यह तीन subject तो आपके को मन है देखिए आपका पहला आपका Hindi दूसरा यहां पर आपकी language Sanskrit English उर्दू में से कोई एक आपका और बाल व और आपका bio से पूछा जाएगा start question अगर आपने देखिए किया होगा become किया होगा वही देखिए आपका इसमें तो यह आपने बीए किया होगा तो start question जो आएगा यहां पर आपका history आएगा geography आएगा policy आएगा economics आएगा ठीके तो यहां से आपका question पूछा जाएगा और cover हो जाएगा या आप competition की तयारी कर रहेगा तो यह वाला जो part होता ना आपका start question वाला यह बहुत ही आपका easy question आता है इसमें आपका तो इसको अच्छे से तयार करिएगा बाकी देखिए first paper में यह जो तीन subject आप तयार करोगे second में आपका यहीं से cover हो जाएगा बिल्कुल स चलिए और देखिए अच्छे से मैंने बताया कि आपका syllabus मैंने बता दिया आपको अगर आपको 115 marks जो है आपको लाने हैं तो आपको देखिए syllabus की जानकारी होनी चाहिए उसके बाद आपका जो है paper का trend आपको मालूम हो उसके लिए आपने syllabus देख लिया और आपका जो previous year paper है वो आप जरूर देख लिजे कि पहले यानि के जो वर्सों में आपके paper हुए आपका pedagogy कितना पोचा जाता है और आपका जो है static portion आपका जो है कितना पोचा जागा यानि के आपका जो बाल विकास में आपके सिधान्त जादातर पोचे आते आपके TED के exam में उसके बाद दे आपका जाएगा तो यह आपका नामोंकिन है selfishity जरूर है इसमें अगर आपको जो रत है तो आप देखे coaching कर लीजिए ठीक है किसी भी subject जिस पर आपने ज्यादा समय नहीं दिया है इसके बाद आप book भाई पांचों subject का आप book ले एक book ले या आप दो-दो book जरूर लीजिए आप इसमें इसके बाद आप notes अपने खुद के तयार करे जो कि आपको exam के समय help करेगा बार बार उनीक आप revision करे अगर आप देखे selfishity करके देखे भई आप अच्छे से तयारी मालीजी कर रहे है तो देखे आप किस तरीके से notes अपना खुद का तयार करे जैसे आपका अनु पिखो उसको complete जरूर करे ज्यादा थियोरी ना लिके क्योंकि exam के समय आप जिससे कम से कम समय में revision कर सकते है अच्छे से देखे जैसे आपकी ये समीतिया तो आपका जो question पूछा जाएगा इसके अंदर से ही आपका पूछा जाएगा मंत्री मंडल आपका इसके बाद जैसे आपका उद्देशी का है प्रस्तावना इसके बारे में एक फुल डिटेल आप जो अपने जो है नोर्स में डाल सकते है ये इसके लिए क्या होगा इसके लिए आपको जरूरी है कि आपके पास books अवस्य हो देखिया आपका यहां पर इसके बाद देखिया आपका अनुच् कर सकते हैं देखिया आपका इसमें तो इस तरीके से आप हर एक सब्जक्ट के नोर्स तयार करके आप अच्छे नंबर ला सकते हैं और इसके लिए जरूरी है भाई